Hello students, welcome all. आज का हमारा टॉपिक है Millikan's experiment. बच्चों ये क्लास 11th के Structure of Atom का पार्ट है। दो, ये जो टॉपिक है ये as a part of proper syllabus नहीं है, आपके बुक में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की तरह दी गई है। बट अगर आपको ये समझ आता है कि किस तरीके से मिलिकन ने charge of electron कैलकुलेट किया था, तो ये आपके, आपके लिए काफ़ी अच्छा है, ये आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। हम बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे कि एक्चुअल किस तरीके से किया था। मैं ओवरऑल आपको एक पिक्चर दे दूंगा जिससे आप कंफर्टेबल हो जाओगे कि Millikan oil drop experiment को किस तरीके से परफॉर्म किया गया होगा और उससे क्या-क्या चीज़ें हम एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे समझ सकते हैं, सो that आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सको। बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like and subscribe, share भी ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले आते हैं Millikan's oil drop experiment. Millikan scientist का नाम है जिन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया। इस एक्सपेरिमेंट का फाइनल रिजल्ट, इस पर, पर ये एक्सपेरिमेंट का पर्पस ये करने का था कि आप चार्ज निकाल सको। इस टाइम तक हमें charge to mass ratio पता था, जो किसने दिया था, जे जे थॉम्सन ने। अब उन्होंने क्या किया, देखो मैं अगर ऊपर ऊपर से बताना चाहूँ ये किस तरीके का सेटअप है। यहाँ पे ये एक ऑयल ड्रॉप है, ऑयल ड्रॉप है। ऑयल ड्रॉप पे क्या करते थे, वो कुछ चार्ज डालते थे। ओके, ऑयल ड्रॉप पे क्या करते थे, वो कुछ चार्ज डालते थे और उसको एक uniform electric field में प्रोजेक्ट कर देते थे वहां से। अब देखो जैसी वो ऑयल ड्रॉप एक uniform electric field में आता था तो उस पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स वो एक्सपीरियंस करता था। ठीक है, अब क्या इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स उसको ऊपर की साइड फोर्स लगाती थी, और आपको पता है ट्वेल्थ में हो, जब आप ट्वेल्थ में जाओगे तो आप पढ़ोगे कि जो force, force due to electric field होती है, force equals to Q E होती है। तो अभी के लिए ये कैसे आती है ये आपके लिए इतना रेलेवेंट नहीं है, ट्वेल्थ में है ये टॉपिक, बिल्कुल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आप ट्वेल्थ में जाके पढ़ोगे, बट फिर अभी याद रखो कि फोर्स जो होता है वो चार्ज इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, जो आप इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ यहाँ पे प्रोवाइड करो इनटू चार्ज। ओके, जितना भी इस पे चार्ज होगा। तो देखो वो क्या होगा, वो ऊपर के डायरेक्शन में लग रहा है, वो उस पर किस डायरेक्शन में लग रहा है, ऊपर के डायरेक्शन में, क्योंकि electron है, है ना। और ये जो देखो टर्मिनल है, नेगेटिव टर्मिनल है, तो नेगेटिव टर्मिनल उसको ऊपर की साइड रिपेल करेगी। अब जब नेगेटिव टर्मिनल उसको ऊपर की साइड रिपेल कर रही है तो दूसरी चीज़ क्या है कि आप इस ऑयल ड्रॉप का कुछ अपना मास भी होगा। अगर इस ऑयल ड्रॉप का कुछ अपना मास है तो एक mg फोर्स नीचे लग रहा होगा और QE फोर्स इस पर ऊपर की साइड लग रहा होगा। ओके, uniform electric field में जो भी नेगेटिव चीज़ है उस पर क्या होगा, ऊपर की साइड फोर्स लग रहा होगा, पॉजिटिव प्लेट के जाने की तरफ वो कोशिश करेगा। ओके, क्योंकि पॉजिटिव प्लेट, प्लेट अट्रैक्ट कर रहा होगा, नेगेटिव प्लेट उसको रिपेल कर रहा होगा, और mg जो मास है उसको नीचे वो उसको ग्रेविटी पुल कर रही होगी। ठीक है, अब वो सिनेरियो सपोज करो कि एम जी जो नीचे की साइड वेट लग रहा है वो एग्जैक्टली इक्वल हो जाए किसके बराबर, जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स इस पर ऊपर की साइड लग रहा है। तो वो पार्टिकल तो हवा में बीच में सस्पेंड हो जाएगा ना, क्योंकि नीचे की साइड जो फोर्स लग रहा है और ऊपर की साइड जो फोर्स लग रहा है वो बराबर है। तो उस केस में आप क्या बोल सकते हो कि Q E equals to M G. अगर वो बिल्कुल उस पर जो फोर्स है उस इस चीज़ को मैंने बड़ा करके यहाँ पे बनाया कि ये अगर ये ऑयल पार्टिकल है तो नीचे एम जी लग रहा है, ऊपर क्यू ई लग रहा है, अगर दोनों बराबर हो जाए तो बीच में सस्पेंड हो जाएगा। अब उस केस में क्यू जो चार्ज है इसके ऊपर जो भी चार्ज होगा वो क्या होगा, M G divided by E. Mass oil का आपको पता होगा कि आपने कितना ऑयल यहाँ पे मास यूज करा, करा है। G acceleration due to gravity हमें पता है स्मॉल जी की वैल्यू, और capital E that is electric field, क्योंकि एक्सपेरिमेंटल सेटअप हमारा तो हमें ये भी पता है कि हमने इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे कितनी अप्लाई करी है। तो इस तरीके से मिलिकन सक्सेसफुली चार्ज कैलकुलेट कर पाते थे। बट किसी भी रिएक्शन को देखो एक बार करके आप नहीं बोल सकते सही हो गया, उसको मल्टीपल टाइम रिपीट्स करना होता है सो that कि आप एक्यूरेट वैल्यू की साइड पहुंचो, ठीक है, क्योंकि एवरेज हमेशा ज़्यादा बेटर रिजल्ट देता है। तो जब वो मल्टीपल टाइम्स करते थे तो ये देखते थे कि वैल्यू अलग-अलग आ रही है चार्ज की, लेकिन वो ये देख रहे थे कि वो सारी की सारी वैल्यू, ये चीज़ हमें पता है कि charge quantization of charge, charge हमेशा क्वांटाइज्ड होता है। That means अगर आपसे पूछा जाए कि मान लो कि एक electron पे एक यूनिट चार्ज है, ओके, तो अगर एक electron पे एक यूनिट चार्ज है तो क्या किसी पे 1.5 चार्ज पॉसिबल है? नहीं है, क्योंकि आधा electron तो कुछ होता ही नहीं ना, या तो एक होगा या दो होगा। That means जो मिनिमम पॉसिबल चार्ज है उसके मल्टीपल में ही किसी चीज़ के ऊपर चार्ज हो सकते हैं, इसको quantization of charge बोलते हो। तो जो मिनिमम पॉसिबल चार्ज है वो उन्होंने देखा कि ये जितने भी चार्ज आते हैं एक सर्टेन नंबर के मल्टीपल होते हैं, जो स्मॉलेस्ट नंबर क्या है 1.96 into ten raise to the power minus nineteen coulomb. Minus क्या सिग्निफाई करता है? अट्रैक्टिव इन नेचर है, ओके। तो that means इस तरीके से वो सक्सेसफुली बता पाए कि जितने भी इस बार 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 चार्ज आएगा वो इसका मल्टीपल होगा। That means एक electron पे जो मिनिमम चार्ज होता है, एक electron पे, एक सिंगल electron पे जो चार्ज होता है that is minus one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. तो इस तरीके से मिलिकन बता पाए कि कितना होता है electron पे चार्ज। मैं एक बार सम अप कर देता हूँ आपके लिए ये वीडियो कि उनके पास एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप था जहाँ पे ऑयल ड्रॉप था, ऑयल ड्रॉप पे वो चार्ज डालते थे और उसको प्रोजेक्ट करते थे किसमें, एक uniform electric field में। जब उसको वो uniform electric field में प्रोजेक्ट करते थे तो पॉजिटिव प्लेट ऊपर थी, नेगेटिव प्लेट नीचे थी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसको ऊपर की साइड पुश करता था और ग्रेविटी उसको नीचे की साइड पुल कर रही है।
अगर दोनों बराबर कर दिया जाए, ठीक है, तो दैट मीन्स वो हवा में सस्पेंड हो जाएगा, दोनों पार्टी, दोनों फोर्सेस बराबर हो जाएंगी। अगर मैं क्यू को एक साइड रख लूँ तो that will become M G divided by capital E. हमें बाकी सारी चीज़ों की वैल्यू पता है। जब उन्होंने वैल्यू कैलकुलेट करी तो उन्होंने देखा this is quanti, the value is quantized, एक सर्टेन नंबर के मल्टीपल में आ रहा है, that value is -1.6*10^-19 coulomb. I hope छोटा सा टॉपिक था बच्चों, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था, आपको समझ आया होगा Millikan's oil drop experiment. So thank you for watching this video. Stay healthy, stay safe, bye bye.